नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल GEETA RASOI में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। हाँ दोस्तों, अगर हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों, आज हम इस बारे में बात करेंगे कि जिन बच्चों के बाल कम होते हैं तो उसके बारे में किस औषधि का प्रयोग करना चाहिए। दोस्तों, किसी किसी बच्चे के बाल कम होते हैं और हल्के होते हैं और बच्चों के बाल किसी किसी के पीछे साइड निकलेंगे, आगे इधर जो है तो ऐसे करके निकलेंगे कि इधर इधर खाली और बीच में थोड़े से हल्के से बाल निकलेंगे। दोस्तों, चाहे बच्चा हो चाहे बड़े हों और चाहे मतलब लेडीज़ हो, बच्चों की और बड़े लोगों की शोभा जो होती है वो चेहरे की बालों से ही होती है। अगर बाल अच्छा है, घना है, काला है तो बच्चा बहुत देखने में क्यूट लगता है और बहुत ही अच्छा लगता है। दोस्तों, हम छोटे में ध्यान, छोटे बच्चों में ध्यान नहीं दे पाते हैं कि जब हमारा बच्चा बड़ा होगा तब इसके बाल सही निकल आएँगे। लेकिन दोस्तों, ऐसा नहीं होता है। जैसे छोटे में बाल कम हैं तो वैसे ही बच्चों के बाल बड़े में होते, हो जाते हैं, उतने ही रहते हैं, थोड़े बहुत बढ़ गए, लेकिन बड़े में बच्चा फिर बहुत ही ज़्यादा फील करता है अपने बालों के बारे में। अगर हम पेरेंट्स बच्चों के बालों पर बचपन से ही ध्यान दें तो बच्चों को बड़े होकर बालों से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ेगी। दोस्तों, अगर आपको अपने बच्चे को सिर की बीमारियों से बचाना है तो बच्चे के प्लीज़ तरह-तरह के तेल मत यूज़ कीजिए। दोस्तों, बच्चे के सिर में तरह-तरह के तेल मत उपयोग करें क्योंकि वो नेचुरल नहीं होते हैं, उनमें तेलों में केमिकल पड़ा हुआ होता है। और दोस्तों, दूसरे के बताए हुए उसमें आप ना पढ़ें कि कोई दूसरा बगल का बता रहा है तो आप वो तेल ले आए, वो तेल रगड़ने लगे। दोस्तों, कुछ तेलों में तो इतना हानिकारक केमिकल होता है कि बच्चों के सिर में दाने निकलने शुरू हो जाते हैं और वो पेरेंट्स जान नहीं पाते हैं। दोस्तों, ये है घमरा, इसको घमरा बोलते हैं और ये देहातों में मिलता है, गाँव में मिलता है। तो ऐसा नहीं है कि हर लोग शहर में बसे हुए हैं तो उनसे रिलेटिव गाँव में उनके कोई ना हो। दोस्तों, ऐसा भी नहीं है कि आप शहर में रहते हैं तो ये मिल ना सके। ये आपके शायद घर के अगल-बगल ही लगा हुआ हो तो इसको ध्यान से देख लीजिए, इसको घमरा बोलते हैं। अगर आप किसी बुजुर्ग से पूछ लेंगे तो वो आपको बता देंगे कि हाँ, ये घमरा है। वैसे तो आप लोग खुद ही जानते होंगे, अगर गांव से रिलेटिव हैं तो आप लोग खुद ही जानते होंगे। सबसे पहले तोड़ कर लाने से इसको तीन चार बार अच्छे से धुलाई कर लें। धुलाई करने के बाद थोड़ा सा इसको सुखा लें कि इसमें पानी की मात्रा ना रह जाए। और दोस्तों, फिर इसकी जो पत्तियां हैं हरी सी, इसकी पत्तियाँ बहुत बड़ी बड़ी सी होती हैं, लेकिन ये ये जैसी हैं। लेकिन हम भी शहर में रहते हैं तो इसको लाने में बड़ी कठिनाई मिली हमको। तोड़नी तो बहुत सारी हैं, लेकिन तोड़ के आपको दिखा रहे हैं कि ये हमने पत्तियाँ तोड़ ली। अब इन पत्तियों को ये ऐसे ऐसे करते करते इसको, इसकी लसलसापन देखो ये आ गया। और नहीं है तो आप ये देखो ये बूंदें भी इसमें आ गई, बूंदें आ गई इसमें। इतना ही हमने किया, दस बारह पत्ती, दस बारह पत्ती से इसका इतना रस ये निकला। ये अगर हम बच्चे को लगाना चाहें तो यही हाथ जो है तो इस बच्चे के मुंडन, बाल कटने के बाद, मुंडन होने के बाद इस बच्चे के हाथ में, हाथ से यही हाथ सिर पे फेर सकते हैं, लगा सकते हैं। दोस्तों ये घमरे का जो रस है तो ये ठंडा होता है। अगर आपके बच्चे का मुंडन ठंडियों में हुआ हो तो इसको थोड़ा सा इसका रस निकाल करके और इसको हल्का सा कुनकुना लें। और अगर गर्मियों में है तो इसको कुनकुनाने की, गर्म करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। इसको ऐसे हाथों में ले करके, जैसे कि हमने ये निचोड़ा है, हाथों में मेरे सब लगा हुआ है, तो इसको ले करके इस तरीके से दोस्तों इसको ऐसे लेंगे और बच्चे के सिर में इसको ऐसे करके बच्चे के सिर में पूरे लेप कर देंगे। तो ज़्यादा वो भी नहीं होगा, ये ज़्यादा वो नहीं है, पतला है। और बच्चों के दस पंद्रह पत्तियाँ तोड़कर दोस्तों घमरा के लगाने से, निचोड़ करके घमरे को लगाने से क्या फ़ायदा है? इसमें फ़ायदा ये है, पहला फ़ायदा ये है कि जिन बच्चों के बाल कम होते हैं तो बच्चे के बाल घने हो जाते हैं, और जिन बच्चों के बाल कुछ वैसे भूरे टाइप के होते हैं तो बाल ये काला कर भी करता है। जिन बच्चों के तो हल्के भूरे बाल आते हैं, कभी देखा होगा किसी किसी बच्चों को, किसी किसी बड़ों को भी मतलब वो भूरे बाल आते हैं, तो इस घमरे को लगाने से उन बच्चों के बाल भी काले होते हैं।
और दोस्तों, इस घमरे को बड़े लोग भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे हम लोग भी है यूज़ कर सकते हैं। अब ये जैसे हमारे बाल हैं तो हम ये अपने बालों में इस तरीके से लगा लेंगे, क्योंकि अब घुटाएंगे तो है नहीं बालों को, थोड़ा सा ऐसे करके सिर में खोल करके जिस दिन आप संडे वाले दिन बाल वाल धोती हैं तो उस दिन इसको ऐसे ही लगा लें तो बाल काला और ज़्यादा सफ़ेद बाल नहीं होता। ये सफ़ेद, माय डियर पेरेंट्स, ये घमरा जो है ठंडा होता है, तो इसको गर्मी में लगाना तो आपको गरमाने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये ऑलरेडी ठंडा है और गर्मी में ठंडक बच्चों को चाहिए। तो हर दूसरे तीसरे दिन आप इसको गर्मियों में, अगर बच्चे का वैसे भी मुंडन हो गया है तो फिर आप बाल निकलवा दीजिए, तो इसको घमरे का प्रयोग कीजिए। इसको गर्मियों में कोई नुकसान नहीं है। और अगर ठंडियों में आपके बच्चे का मुंडन हुआ है तो बच्चे को ये ठंडा होता है ठंडियों में, तो इसको रस को निकाल करके और इसको हल्का सा गर्म करके, हल्का सा गर्म करके तब बच्चों के सिर में लगाएं, क्योंकि ये ठंडा होता है। पेरेंट्स, इसको जब तक आप बच्चे को मालिश करते हैं तो मालिश के पहले आप लगा दें, जब तक मालिश करते करते इसके जड़ों में ये घमरे का रस जो है जड़ों, बच्चों की जड़ों तक पहुंच जाएगा। दस पंद्रह मिनट तक बच्चे को लगाए रखना है, इसके बाद आप बच्चे को नहला दीजिए। पेरेंट्स, किसी किसी के बच्चे के बाल बहुत घने होते हैं, पैदाइशी घने होते हैं, फिर भी आपको मुंडन के बाद उसके रस को लगाना है। आप ये ना समझें कि हमारे बच्चे के बाल घने हैं तो हम ऐसा ना करें, क्योंकि आजकल बच्चों के बालों की समस्या बहुत ही बढ़ती जा रही है। इसलिए आप बच्चों का छोटे से ही, बचपन से ही ध्यान देना बहुत ही ज़रूरी है। दोस्तों, क्योंकि आजकल दस बच्चों में, बड़े बच्चों में आप देखिएगा कि दस बच्चों से पाँच ही बच्चों के बाल ठीक ठाक होंगे, नहीं तो बच्चों के बाल झड़ रहे हैं। बड़े होकर के भी बच्चों के बाल झड़ रहे हैं, असमय असमय उनका सफ़ेदपन आना बच्चों के बालों में। तो अगर आप ये करते रहेंगे तो बच्चों की हो की ये समस्या नहीं होगी। दोस्तों, इस घमरे इस घमरे का प्रयोग जलने में भी आता है। जैसे छोटा बच्चा है, कभी चाय ऐसे छिट्टी पड़ जाती है या जल जाता है, तो इसका, इसके रस का आप, इसके रस को लगाएं बच्चे के, तो वो जलने में भी काम आता है। और बच्चे के कहीं चोट वोट लग जाती है तो ये घमरा उसके भी काम आता है।
से ही छोटे बच्चों।
बच्चों से जुड़ी जानकारियाँ, अच्छी जानकारियाँ लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे वीडियो को शेयर कीजिए। जहाँ तक पहुँचा पाएँ आप लोग तहाँ तक हमारे वीडियो को पहुँचाइए और प्लीज़ प्लीज़ लाइक करें और प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर करें।